Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ICCA ARABIAN T20 LEAGUE की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर the vision shipping versus Rajkot thunders के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन सा प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में अंदर कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर CBFS T20 के वीडियोस मिल जाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ से मलेशिया T20, इसके साथ साथ यहाँ पर आपको मिल जाएंगे Germany T20 series, T, T20 शुरू हो गया है थ्री सीरीज, उसके भी वीडियोस आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच रात को दस बजकर तीस मिनट पर ICC academy Dubai UAE में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग फ्रेंडली रहेगी, शॉर्ट बाउंड्रीज है तो अच्छे खासे रन बनेंगे। यहाँ पर शुरुआत के अंदर विकेट्स वगैरह भी गिर सकती है। एवरेज स्कोर की बात करें तो 150 के प्लस आराम से स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। चेजिंग रिकॉर्ड में इक्वली आंकड़े हैं तो टॉस इतना कुछ ज़्यादा मायने रखेगा नहीं। तो अ, सबसे पहले बात करते हैं ऐसी टीम TVS की, the vision shipping, vision shipping की। तो ओपनिंग की बात करें तो ऐसे शाकिब महमूद और सलमान खान जूनियर दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं रेगुलर बेसिस पर। अभी देखो यहाँ पर मैच एक हुई है, लेकिन आपको दो स्कोर दिखते होंगे। तो एक जो स्कोर है पहला वाला वो होगा यहाँ पर CBFS T20 का, और दूसरा जो है यहाँ पर वो है अरेबियन T20 का। तो लास्ट जो मैच हुई वो अरेबियन T20 का यही रिकॉर्ड है। बाकी पहली जो मैच का रिकॉर्ड है वो यहाँ पर CBFS T20 के है। और इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो ये दोनों इंपॉर्टेंस है, ऐसे सलमान खान जूनियर जो कि बैटिंग सेक्शन से दिखेंगे, शाकिब महमूद जो कि ऑलराउंडर सेक्शन से दिखेंगे। तो शाकिब महमूद को एच प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, तो इंपॉर्टेंस रहेगा। सलमान खान जूनियर बैटिंग सेक्शन से इंपॉर्टेंट और मोहम्मद नदीम वेरी इंपॉर्टेंट, कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगा। लास्ट मैच के अंदर 37 रन के साथ में दो विकेट्स भी निकाली। ये हर एक मैच के अंदर यहाँ से एक दो विकेट निकाल के आपको दे सकता है। प्लस बैटिंग भी जब भी आती है तब यहाँ से बैटिंग से भी बहुत ही अच्छे आंकड़े कर लेता है। तो यहाँ से Mohammad Nadeem very important, captain vice captainship की चॉइस है। अली आबिद की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर 84 रन की पारी खेली, बैटिंग सेक्शन से एक अच्छी पिक बन सकती है आपके लिए। प्लेयर जबरदस्त है लेकिन थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट है, कभी कभी यहाँ से देख सकते हो आप लोग 11, 104, फिर 26, तो ऐसा कुछ हो सकता है। कभी कभी बड़े स्कोर कर लेता है तो कभी कभी यहाँ पर बहुत जल्दी आउट भी हो जाता है। नासिर फराज फराज की बात करें तो इस टूर्नामेंट के अंदर काफ़ी निराश किया, हालांकि बुखातीर में काफ़ी अच्छा किया था इन्होंने, आप देख सकते हैं यहाँ पर चार विकेट, तीन wicket, forty six, forty three, यहाँ पर एक सौ सात, तो काफ़ी अच्छे बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से परफॉर्मेंस कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर ओवर्स ज़्यादा करवा नहीं रहे और बैटिंग से इतना कुछ खास किया नहीं अभी तक। तो लास्ट मैच के अंदर तो बैटिंग ही नहीं आई तो इनसे कोई सवाल नहीं है, लेकिन पहली मैच के अंदर सिर्फ सात रन किए थे, तो इनको थोड़ा सा डिफरेंस में इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। अगर इनको आप लोग टीम में शामिल कर रहे हो तो सीधा कैप्टन या वाइस कैप्टन कर लेना, आ, या तो फिर यहाँ से टीम में ड्रॉप कर लेना। फैयाज अहमद की बात करें तो पहले मैच के अंदर तीन विकेट निकाले, दूसरी मैच के अंदर विकेट लेस रहे। इससे पहले यहाँ पर बुखातीर में काफ़ी अच्छा किया उन्होंने, भरोसा कर सकते हो। शाहबाज अली की बात करें तो पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट निकालते आ रहे थे, तो इनके ऊपर भरोसा पूरा कर सकते हो आप लोग, काफ़ी अच्छा प्लेयर है। उबैदुल्ला मोहम्मद की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर सिर्फ एक ही ओवर्स की गेंदबाजी की, ओवरऑल दो सौ पचासी मैच के अंदर दो सौ इकतालीस विकेट है, करीबन सड़तीस की वजह से नौ हज़ार दो सौ बयासी रन है, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा ओवर्स करवाई नहीं उन्होंने लास्ट मैच के अंदर, और यहाँ पर भी अभी भी कम ही चांस है कि पूरी ओवर्स करवाएंगे क्योंकि इनके पास ऑलरेडी बहुत सारे ऑप्शन है, तो डिफरेंशियल में ट्राई करोगे। उमर अरशद को मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा, विकेट कीपर बल्लेबाज है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर उनका काफ़ी नीचे रहता है, नौवें दसवें नंबर पर बैटिंग करवाते हैं, इसके लिए अभी के लिए सजेस्ट नहीं करता। बाकी जवार गनी की बात करो तो इनको डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो, हालांकि इन्होंने ना बुखाती बुखाती जो फिफ्टी ओवर्स की लीग थी ना, वहाँ पर तीनों मैच के अंदर अच्छा किया। इससे पहले वाली जो टूर्नामेंट थी वहाँ पर भी रेगुलर बेसिस पर बॉलिंग से बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर बैटिंग तो आती नहीं है। हालांकि बुखाती फिफ्टी ओवर्स के अंदर इसके अंदर यहाँ पर तीसरे चौथे नंबर पर बैटिंग के लिए आते थे, तो वहाँ पर बैटिंग से भी अच्छा परफॉर्मेंस देते थे, तो वही उम्मीद रहेगी, थोड़ा सा डिफरेंशियल में ट्राई करोगे। रोहित एक दो विकेट हर एक मैच के अंदर लेता हुआ नजर आएगा, तो इनको जरूर ट्राई करना है। स्टार्टिंग ओवर्स में ऐसे शाकिब महमूद और यहाँ से शाहबाज अली स्टार्ट करेंगे, डेथ ओवर्स में मोहम्मद नदीम और यहाँ पर शाहबाज अली डेथ में डालेंगे। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें ऐसे टीम आरजेटी की, तो आरजेटी दो मैच खेली जहां से एक मैच उनका अबांडेड हो गया और एक मैच वो हारी है। ओपनिंग में कौन है यहाँ पर विपुल मेहता और बंटी नंदी लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग किया। इंपॉर्टेंस की बात करें तो Bunty Nandi very important pick रहेगा, इवन यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है। आ, विपुल मेहता के ओवरऑल रिकॉर्ड्स मिले नहीं है, तो अगर कोई अपडेट वगैरह मिलती है तो टेलीग्राम के अंदर प्रोवाइड करवा दूंगा। इसके बाद हम लोग निर्णय लेंगे कि इस प्लेयर को लेना है कि नहीं लेना है, अभी के लिए हम लोग इनको ड्रॉप करेंगे। Bunty Nandi very important pick, even यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगी। ये बंदा हर एक मैच के अंदर बैटिंग से बॉलिंग से अच्छा परफॉर्मेंस देता है। ओवरऑल एवरेज आप देख सकते हो करीबन 61 के एवरेज, 179 मैच के अंदर आठ हज़ार एक सौ उनचालीस रन है, साथ में एक सौ इक्कीस विकेट है। बॉलिंग भी चार ओवर्स पूरी करवाई, वेरी इंपॉर्टेंट। गुरदीप रेड्डी को जरूर ट्राई करना है, हालांकि इनका भी रिसेंटली फॉर्म इतना कुछ खास नहीं है, रिस्की रहेंगे, लेकिन इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। ओवरऑल प्लेयर जबरदस्त है, क्योंकि इससे पहले वाले एक टूर्नामेंट के अंदर हमने देखा था जहां पर रेगुलर बेसिस पर ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देते थे, तो भरोसा कर सकते हो। बाकी यहाँ से बात करें गुलजन कांडा, जो कि एक सौ चौंतीस मैच का अनुभव है, करीबन 40 के वजह से तीन हज़ार तीन सौ उनचालीस रन किए। लास्ट मैच की बात करें तो सिर्फ 10 रन किए, वहाँ पर उन्होंने तीन ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाई जहाँ पर विकेट लेस रहे। तो ये हमारे लिए पंट प्लेयर था, लेकिन बैटिंग करने का भी मौका मिला, चौथे नंबर पर बैटिंग करने को मिली, तीस तीन ओवर की पूरी गेंदबाजी की, लेकिन फिर भी परफॉर्मेंस नहीं दिया। तो भाई इनके बारे में क्या कर सकते हैं भाई। आ, बात करें ऐसे संदीप पडनेकर की, संदीप पडनेकर ने लास्ट मैच के अंदर तीन तीन रन किए, ओवरऑल करीबन 21 के एवरेज है, तिरसठ मैच के अंदर 1118 रन किए। दीपेश राजगोर की बात करूँ तो यहाँ से दो विकेट निकाले, तीन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए 16 रन किए बैटिंग से। ओवरऑल अच्छे आंकड़े, भरोसा यहाँ से इनकी बैटिंग से आप लोग, बॉलिंग से आप लोग कर सकते हैं, बॉलिंग काफ़ी अच्छी करवा लेता है। वकास इलियास विकेट कीपर बल्लेबाज है, भरोसा कर सकते हैं इनके ऊपर। हालांकि इनका भी बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, सामने वाली टीम का भी बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, लेकिन इनकी बैटिंग आने की संभावना है, तो मैं यहाँ से वका वकास इलियास को ट्राई करूंगा। मितेश टंकी बहुत रिस्की रहेंगे, इनको लेके जाना काफ़ी रिस्की रहेगा। प्रीतेश अनटकर टीम की कैप्टनशिप करा रहे हैं, लेकिन इनको भी सजेस्ट नहीं करता क्योंकि ये भी ज़्यादातर बैटिंग करने के लिए आते ही नहीं है। बात करें ऐसे Jay Sheth very important pick रहेंगे, लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले, ओवरऑल अट्ठावन मैच के अंदर पैंतीस विकेट है। ओवरऑल इतने कुछ खास आंकड़े नहीं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस दिया। तारक इशाब ये भी काफ़ी रिस्की रहेंगे। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में यहाँ पर काफ़ी सारी कन्फ्यूजन है कि भाई किसको ड्रॉप करें, क्योंकि तीनों ही कितने कुछ खास इंपॉर्टेंस लग नहीं रहे। स्टार्टिंग ओवर्स में बंटी नंदी और डी राजगोर स्टार्ट करेंगे, डेथ ओवर्स में जय सेठ जय सेठ और यहाँ पर बंटी नंदी डेथ में आएंगे। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे मिलेंगे। बाकी अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो ऐसे डब्ल्यू इलियास हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी आप लोग के मैंने पहले ही आपको वीडियो के अंदर ही भी बता दिया है कि विकेट कीपिंग सेक्शन से सारे ऑप्शन सारे ठीक ठाक है, तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग जिसको भी ट्राई करना चाहो। हालांकि वकास इलियास जो है कभी कभी बैटिंग से ऊपर भी आ जाता है, तो इसके लिए ये सेफ रहेगा। बैटिंग सेक्शन में ऐसे सलमान खान जूनियर रहेंगे, बंटी नंदी और अली आबिद को लिया। देखो यहाँ पर आप, आप अगर रिस्क ले सकते हो तो यहाँ से नासिर फराज को ट्राई करोगे, क्योंकि ऑलराउंडर परफॉर्मेंस कभी भी दे सकता है। बाकी विपुल मेहता लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग करवाए, तो इस हिसाब से आप लोग ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे गुरदीप कांडा, साकिब महमूद और ऐसे मोहम्मद नदीम हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग फैयाज अहमद को ट्राई कर सकते हो, बाकी ऑप्शन सारे ठीक ठाक है। बात करें यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन की, तो यहाँ से शहबाज अली, शहबाज अली, शहबाज अली, इनके साथ ऐसे जय सेठ और इनके साथ मोहम्मद रोहित और डी राजगोर को मैंने लिया है। आप लोग चाहे तो ऐसे रोहित की जगह पर जवार गनी को भी ट्राई कर सकते हो। प्लेयर अच्छा है, ऐसे कभी भी बड़ा परफॉर्मेंस दे सकता है। बाकी ऑप्शन यहाँ पर उबैदुल्ला मोहम्मद ने लास्ट मैच के अंदर ज़्यादा एक ही ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, तो इसके लिए शायद इनको सजेस्ट करना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए यहाँ पर बंटी नंदी कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टन ऐसे मोहम्मद नदीम को ट्राई किया है। अदरवाइज ऑप्शंस की बात करो तो ऐसे शाकिब महमूद बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए, आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। रिस्क अफोर्ड करो, ग्रैंड लीग वगैरह में गुरदीप कांडा को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि क्योंकि इनके ना ओवरऑल आंकड़े अच्छे हैं, तो शायद इस टीम के अंदर यानी कि आज के मैच के अंदर उनको बैटिंग करने का भी मौका मिलेगा। इवन यहाँ से ओवर्स तो लास्ट मैच के अंदर भी करवाई थी उन्होंने और आज भी ओवर्स पूरी करवा सकते हैं, तो यही कुछ है, इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो।
बाकी टीम कुछ इसी तरह से रहेगी। याद रहे कि जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलने वाली है फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको इसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। या अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना है, साथ ही में शेयर भी कर देना है अपने दोस्तों के अंदर, और साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो इसके लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है क्योंकि ये टूर्नामेंट तो हम लोग पूरी कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर C B F S T twenty के वीडियोज़ मिल जाएंगे, इसके साथ साथ यहाँ से सीनियर वुमेन्स टी ट्वेंटी के वीडियोज़ मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलते रहते हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से भी जुड़ जाएगा। बाकी पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी सी टीम बनाओ, अच्छी सी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।